नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T TET, L T commission और पीजीटी हिंदी कमीशन की ये जो प्रश्नोत्तरी है इसका पांचवा भाग हम आपके बीच में लेकर के आए हैं। और इससे पहले के जो चार भाग हैं वो इससे हमने अपनी प्लेलिस्ट में डाल दिए हैं, तो आप वहां से उनको जाके देख सकते हैं। अगर किसी भी प्रश्न में आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट लगता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं और आ, हम कोशिश करेंगे कि आगे आने वाली वीडियो में हम इस तरीके की गलती जो है वो दोबारा ना करें। तो अगर आपको लगता है कि हमें प्रश्नों की संख्या में कुछ आपको दिक्कत आ रही है या कम लग रहे हैं आपको, तो वो भी आप कह सकते हैं। लेकिन आ, मैं समझता हूं कि जो 20, 22 या 25 क्वेश्चन हमने इसमें रखे होते हैं उन क्वेश्चन से आपके कहीं ना कहीं और भी बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो साथ साथ में निकल जाते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कि इसमें और ज़्यादा चीज़ें की जाएँ तो वो भी आप कह सकते हैं। तो चलिए आज की हमारी इस प्रश्नोत्तरी को हम शुरू करते हैं और देखते हैं आज का हमारा जो पहला प्रश्न है वो क्या है। हमारा आज का जो पहला प्रश्न है देखिए ये है पवित्र का संधि विच्छेद क्या है। आपके सामने ऑप्शन है पव और इत्र, पो इत्र, पाव जमा इत्र या पौ जमा इत्र। तो इसका जो सही आंसर है देखिए ये हो जाएगा पो और इत्र, क्योंकि ओ के बाद अगर ई लगा हो तो उसका क्या हो जाता है, उसका हमारा यहाँ पर अ आय अब आव में तब्दील हो जाते हैं। ये यहाँ पर लिखा हुआ देखिए ए आई ओ औ के बाद यदि ह्रस्व स्वर आए तो यहाँ पर जैसे ने के बाद अन है, देखिए ए के बाद अ है तो अ का मतलब क्या है यहाँ पर ह्रस्व स्वर है और ने प्लस अन नयन हो जाएगा। अगर हम इसी को ही क्या कर देते हैं, नई प्लस अन कर देते हैं तो वो नायन हो जाता है। और ठीक ऐसे ही हमारा प्लो पो प्लस अक, तो देखिए पो में ओ है और आगे हमारा अक है, अ से शुरू हो रहा है मतलब ह्रस्व स्वर यहाँ पर है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये पवक हो जाएगा। अगर यहाँ पर पौ होगा और आगे अक होगा तो उसका पावक होगा। और यही चीज़ें यहाँ पर आपको ध्यान में रख लेनी है। और ये किस संधि का रूप है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, बहुत ही आसान है इसका आंसर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा आज का अगला जो प्रश्न है, पयोधर में कौन सी संधि है। तो ये आपके पास एक शब्द है देखिए पयोधर, और इसमें आपको बताना है कि इसमें कौन सी संधि है। तो इसमें है हमारी विसर्ग संधि, क्योंकि यहाँ पर पय जमा धर, पय में क्या लगी होगी, विसर्गे लगी होगी और उसके बाद आपका धर हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा हमारा पयोधर। नेक्स्ट है व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं। तो शब्द भेद जो है ये बहुत ही ज़रूरी है देखना, यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाता है। तो व्युत्पत्ति इसको हम कहते हैं हमारा रचना या बनावट के आधार पर। तो इसके आधार पर शब्द के तीन भेद रहते हैं, रूढ़, यौगिक व योग रूढ़। अब यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रख लेना है कि रूढ़ क्या होता है, यौगिक क्या होता है और योग रूढ़ शब्द क्या होते हैं। तो यहाँ पर लिखा है देखिए, जिस शब्द के खंडों का कोई अर्थ ना हो उसे हम रूढ़ कहते हैं। जैसे आम है, अलग करेंगे तो कोई अर्थ नहीं निकलेगा। दूसरा ये बोल रहा है कि जहां पर आपके दो शब्दों के मेल से बना शब्द हो वही हमारा क्या होता है, यौगिक शब्द कहलाता है। जैसे विद्या और अर्थी विद्यार्थी, जैसे प्रयोग और शाला प्रयोगशाला। जबकि अन्य अर्थ तीसरा है देखिए वो है आपका जहां पर आपके दो शब्द मतलब कोई तीसरा अर्थ देते हैं, दशानन रावण के लिए, ठीक है, इस तरीके से। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम यहाँ पर।
हरदम में कौन सा समास है? तो यहाँ पर जो आपका हरदम शब्द देखिए, इसमें बताया गया है कि समास आपको बताना है कौन सा है। तो हर एक टॉपिक से यहाँ पर प्रश्न आपको मिल जाएंगे। तो इसमें जो समास है ये है अव्ययीभाव समास। हम सब लोग जानते हैं अव्ययी समास में क्या होता है, जिसका पूर्व पद अव्यय या प्रधान होता है उसे ही अव्ययीभाव समास कहते हैं। इसके संयोग से जो समस्त पद बनता है वही अव्यय हो जाता है और इसीलिए इसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। जहां पर सेम शब्द रहते हैं देखना, जैसे धीरे धीरे, चोरी चोरी, ये कैसे हैं, ये हमारे अव्ययीभाव समास में आते हैं। जैसे यहाँ पर हरदम था तो हर, भर, प्रति इत्यादि ये जो शब्द आते हैं ये भी आपको अव्ययीभाव समास में ही याद रख लेने हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए, सम्राट का विलोम क्या होगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर इसका होना चाहिए, ये प्रश्न अभी कॉलेज कैडर की परीक्षा में भी पूछा गया था, तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा सम्राज्ञी। विकल्प नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाना चाहिए। तो ये आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि सम्राट का जो सही आंसर क्या होगा, सम्राज्ञी होगा, बी नहीं सी, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, गंभीर का भाववाचक रूप क्या है। तो ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है देखना। संज्ञा से भाववाचक संज्ञा में तब्दील करना हमें आना चाहिए। तो यहाँ पर गांभीर्य होगा, तो याद रख लेना है, आ की मात्रा भी लगेगी और ऊपर आपका अनुस्वार भी आ जाएगा, गांभीर्य। अगर अनुस्वार नहीं लगाना है तो हम बीच में अंग भी लगा सकते हैं, तो उसको भी आप यहाँ पर याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा गया है आप बताइए, ये जो वाक्य दिया है इसमें आप जो है वो किस प्रकार का सर्वनाम है। तो आप जो सर्वनाम है देखिए वो आपका पुरुषवाचक सर्वनाम का जो कौन सा सर्वनाम आता है आपका आ, आपका उत्तम पुरुष सर्वनाम है इसमें, ठीक है, ये चीज़ याद रख लेनी। हालांकि आप जो है वो निजवाचक में भी आता है, लेकिन वो आता है स्वयं या खुद के लिए। यह काम मैं आप ही कर लूंगा या स्वयं कर लूंगा या खुद कर लूंगा, ठीक है। पुरुषवाचक में आ जाते हैं शब्द देखिए, मैं, तू, वह, आप, ठीक है। जब हम कोई तीसरे मतलब दूसरे के लिए रिस्पेक्ट के आधार पर बोलते हैं तो उसको हम आप कहते हैं। संबंधवाचक में जो और सो आता है, जो आएगा सो जाएगा, ठीक है। निश्चयवाचक सर्वनाम में क्या होता है, यह और वह, जो हमें निश्चित होता है कि ये है, ठीक है। तो सर्वनाम के कितने भेद हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, कमेंट सेक्शन में जाकर आप बता सकते हैं जो LT TET की तैयारियां कर रहे हैं। तुलना की दृष्टि से विशेषण की कितनी अवस्थाएं होती हैं ये आपने बताना है। देखिए विशेषण भी बड़ा इंपॉर्टेंट है देखना। तो यहाँ पर विशेषण की जो तुलनात्मक अवस्थाएं होती हैं वो तीन अवस्थाएं रहती हैं, ये आप सब लोग जानते हैं, जैसे गुड, बेटर, बेस्ट, इसको हम कहते हैं मूल अवस्था, उत्तर अवस्था और उत्तम अवस्था। मूल अवस्था में जैसे हमारे पास एक शब्द है देखिए उच्च, उच्च उसका मूल शब्द है, उच्चतर जो है उसका क्या है, उसकी उत्तर अवस्था है, और जो उत्तम अवस्था है उसकी वो है उच्चतम, ठीक है। इस तरीके से आपको याद रख लेना है। ये हमारा जो डिग्रीज है, थ्री फॉर्म ऑफ डिग्रीज जो होती है अंग्रेजी में, यही हिंदी में है। इसको कहते हैं हम विशेषण की तुलनात्मक दृष्टि से अवस्थाएं, मूल अवस्था, उत्तर अवस्था और उत्तम अवस्था, ये आपने याद रख लेना है। हमारा आज का अगला प्रश्न है देखिए, विराट कोहली क्रिकेट खेलता है, वाक्य के अंगों के आधार पर इस वाक्य में विराट कोहली क्या है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है देखना। तो यहाँ पर विराट कोहली जो है वो उद्देश्य है, बहुत सारे लोग जो है इसको विधेय कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको ये याद रख लेना है, उद्देश्य और विधेय जो है ये दो चीजें होती हैं वाक्य के अंग।
तो यहाँ पर उद्देश्य क्या होता है, जिसके बारे में कुछ बताया या विधान किया जाए वो हो जाता है उद्देश्य, जबकि यहाँ पर जिसके बारे में जो कुछ बताया जा रहा है उसे हम क्या कहते हैं, उसे विधेय कहते हैं। कि उद्देश्य के बारे में अगर कुछ हम बता रहे हैं, जैसे विराट खेलता है तो यहाँ पर क्या है, विराट उद्देश्य हो जाएगा, खेलना देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, विधेय हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने इस प्रश्न को याद रख लेना है कि जो आपका वाक्य के अंग, ठीक है, ही और प्र लिखा है देखिए हिमाचल प्रदेश के लिए, यहाँ पर लगे चिन्ह क्या हैं, तो यहाँ पर ये जो चिन्ह लगे हैं इन दोनों में लाघव चिन्ह संक्षिप्तीकरण के लिए, जिसको हम एब्रीविएशन कहते हैं, उसके लिए रहता है। ये जो स्लैश रहता है जिसे हम ओब्लिक कहते हैं, इसे हम तिर्यक चिन्ह कहते हैं। हंसपद आपका जहां पर बीच में हमसे कोई त्रुटि हो जाती है, इसलिए इसको त्रुटि बोधक चिन्ह भी कहते हैं। लाघव चिन्ह यही था जो हमने ऊपर ही प्र में लगाया हुआ है। लुप्त चिन्ह में हमेशा तीन डॉट रहते हैं, देखना ये बात आपने यहाँ पर ध्यान रख लेनी है, ज़्यादा इसमें नहीं लगाने हैं, अगर ज़्यादा होंगे तो वो कुछ अनर्थ ही हो जाएगा उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है साहित्य से, कुंभन दास को फतेहपुर सीकरी किस शासक ने बुलाया था? तो ये हम सब लोग जानते हैं, इसको बुलाया था यहाँ पर अकबर ने। तो इस संदर्भ में इन्होंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति भी कही है, देखिए, जो थी कुंभन को कहा सीकरी सो काम, आवत जावत पनैया टूटी बिसरी गयो हरिनाम। कुंभन दास, दास जो रहे ये अष्टछाप के प्रसिद्ध लेखकों में से एक माने जाते हैं, कीर्तनकार रहे ये देखना, और सबसे वरिष्ठ कुंभन दास ही रहे। और इनके जो बेटे थे वो थे चतुर्भुज दास, वो भी अष्टछाप के कवियों में ही शामिल थे। अष्टछाप की स्थापना कब हुई थी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हमारा अगला प्रश्न है देखिए, तुलसी चरित के रचनाकार कौन है? तो तुलसी चरित जहाँ से हमें राम ये तुलसीदास के जीवन वृत्त के बारे में पता चलता है, तो उस संदर्भ में महत्वपूर्ण रचनाएं यहाँ पर हैं। तो रघुवर दास की जो रचना रही ये रही तुलसी चरित। इसके अलावा बेनी माधव दास ने भी लिखी थी, ये थी मूल गोसाई चरित। ईश्वर दास ने अंगद पैज और भरत मिलाप लिखी थी। एक इनकी रचना आती है सत्यवती कथा, जिसे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसी भी भक्ति की धारा में स्थान नहीं दिया था, जिसका नायक था राजकुमार ऋतुपर्ण, जो प्रेमाख्यानक काव्य के अंतर्गत आती है। जबकि यहाँ पर ध्रुवदास ने लिखी थी राम ध्यान मंजरी और रघुवर दास ने लिखी थी तुलसी चरित। ये रचनाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, यहाँ से प्रश्न जो है वो जरूर पूछा जा सकता है, तो इसको आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखना है। हमारा आज का अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर इसमें लिखा गया है कि जो आपका कौन सी बांग्ला की रामायण है, तो रामायण से रिलेटेड जो अलग अलग भाषाओं में लिखी गई है, देखिए यहाँ पर आपको बताना था कि बांग्ला की रामायण इनमें से कौन सी है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए कृतिवासी रामायण, और इसके आधार पर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की एक रचना रची गई है, वो कौन सी है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो कंब रामायण थी तमिल में, भावार्थ रामायण जो है वो मराठी में, और कृतिवासी रामायण बांग्ला की है, जबकि भास्कर रामायण जो है वो तेलुगु भाषा में लिखी गई है। अब आपको यहाँ पर बताना ये है कि इन रचनाओं के रचनाकार कौन रहे हैं, तो ये आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाके, चाहे आप इसके लिए कुछ ढूंढिए कहीं से भी, और अगले वीडियो में उनका नाम फिर ज़रूर मेंशन करूंगा अपनी वीडियो में। हमारा आज का अगला प्रश्न है देखिए, भक्तिकाल को मुख्यतः कितने भागों में बांटा जाता है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, भक्तिकाल का जो मुख्य रूप से हम विभाजन करते हैं वो दो आधारों पर ही करते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि जो अगर शुक्ल से पूछा जाए कि इसने कितने भाग किए थे तो वो प्रकरण में बांटा था, छह प्रकरण में, लेकिन दो ही हैं मूल रूप से, सगुण भक्ति जिसमें राम और कृष्ण भक्ति आती है, निर्गुण भक्ति में ज्ञान ज्ञान मार्गी और प्रेम मार्गी। ज्ञान मार्गी को ही हम संत काव्य कहते हैं और प्रेम मार्गी को ही हम सूफी काव्य कहते हैं। अगर बात करें हम शुक्ल से, तो शुक्ल ने भक्ति काल के इन दो भागों को कितने आगे उपभाग बांटे, इसके लगभग छह इसने प्रकरणों में विभाजित किया है अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में भक्ति काल को। नेक्स्ट आता है, निर्गुण संतों में शामिल महिला या महिलाएं कौन सी नहीं है। संतों में पूछा है देखिए, तो इस आधार पर यहां पर क्या हो जाएगा, सहजोबाई बिल्कुल ठीक हो जाएगा। हालांकि सहजोबाई संत साधिका रही, सूफी संत जो थी वो थी राबिया। तो निर्गुण संत ऊपर मेंशन किया है, निर्गुण अगर होगा सिंपली तब राबिया भी आ जानी थी, जबकि यहाँ पर संत लिखा है साथ में, तो इसलिए सहजोबाई हो जाएगी। यहाँ पर ये आ, क्या रही, शामिल थी, जबकि पद्मावती ये क्या रही, राम काव्य के अंतर्गत आती हैं। देखना रामानंद के बारह शिष्यों में इनका स्थान भी रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आलवार संतों में शामिल प्रसिद्ध गायक किसे माना जाता है? तो आलवार जो संत थे इनकी संख्या कितनी है ये आपको याद रख लेनी है, बारह इनकी संख्या थी। और मधुर कवि, इनके कंठ के चलते ही इन्हें क्या कहा गया, मधुर कवि कहा गया है। और ये छठवें आलवार थे। नम्मालवार जो था ये आलवारों का में सबसे लोकप्रिय रहा। इसकी सहस्त्र गीति नामक रचना रही है। देखना, राम और कृष्ण को ये मानते थे और राम की पादुका का अवतार माना जाता है नम्मालवार को। मधुकर कवि जो है संगीतज्ञ थे। मोइगे आलवार प्रथम आलवार थे, इन्हें सर्वयोगिन भी कहा जाता था। आंडाल जो थी ये दक्षिण की मीरा के नाम से जानी जाती है, महिला संत साधिका रही और ये रंगनाथ मुनि को अपना पति मानती थी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना आपका आलवार संत। आलवार का मतलब क्या होता है ये भी आप बता सकते हैं। रंगनाथ मुनि का अन्य नाम क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है देखना, इस वाले प्रश्न से भी आपको जरूर पूछा जाता है। तो ये है रघुनाथ आचार्य। तो रघुनाथ आचार्य को ही रंगनाथ मुनि के नाम से ही जाना जाता है। इस संदर्भ में यहाँ पर लिखा देखिए पुंडरीकाक्ष। पुंडरीकाक्ष जो है ये रामानुजाचार्य के पूर्ववर्ती आचार्यों का दूसरा नाम है। सर्वयोगिन प्रथम आलवार रहा। विष्णुचरित आठवें संत आलवार रहे, ठीक है, एंड रघुनाथ आचार्य तो रंगनाथ मुनि ही रहे हैं, ये भी आपने यहाँ ध्यान रखना था। हमारा अगला प्रश्न देखिए, हिंदी साहित्य में प्रथम आत्मचरित्र काव्य किसके द्वारा लिखा गया है? बहुत ही आसान और सिंपल सा प्रश्न है। आत्मचरित्र से बहुत सारे लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं, तो यहाँ पर आत्मचरित्र का मतलब है आत्मकथा, तो इसलिए यहाँ पर कोई भी नहीं था। और हिंदी की जो पहली आत्मकथा लिखी है वो किसने लिखी है? बनारसी दास जैन ने 1641 में ब्रजभाषा में लिखी थी। इसको भी आप यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये वाला भी देखना, और ये हमारा भक्ति काल के अंतर्गत जो नीति काव्य है उसमें आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैरागी संप्रदाय के प्रवर्तक का नाम क्या है? तो वैरागी संप्रदाय का जो प्रवर्तक है ये रामानंद रहे, इसे ही हम क्या कहते हैं देखना, रामानंदी संप्रदाय भी कहा जाता है। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रख लेना है। इसके अलावा नामदेव ने वारकरी संप्रदाय में दीक्षा ली, इसमें रहे, और संत ज्ञानेश्वर जो है ये वारकरी संप्रदाय के उन्नायक रहे, जबकि वारकरी संप्रदाय के प्रवर्तक थे संत पुंडलीक। तो तीनों का संबंध यहाँ पर वारकरी संप्रदाय से रहा, नामदेव, संत पुंडलीक और ज्ञानेश्वर का। हमारा आज का आखिरी प्रश्न है, रसखान के गुरु का नाम क्या है? तो रसखान के जो गुरु थे देखिए ये हम सब लोग जानते हैं, इनके गुरु का नाम था गोस्वामी विट्ठलनाथ। और इस संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि ये बड़े भारी कृष्ण भक्त कवि और गोस्वामी विट्ठलनाथ के कृपा पात्र माने जाते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना, इसको भी आप याद रख सकते हैं। रसखान जो है ये हमारा जो संप्रदाय निरपेक्ष कवि हैं उनके बीच में आते हैं। तो दूसरे जो थी वो थी मीरा। तो आज का आखिरी प्रश्न एक और आपके लिए यहाँ पर है कि जो अगली प्रश्नोत्तरी है हमारी वो किस विषय पर होनी चाहिए। तो आप अब खुद डिसाइड करके हमें बता सकते हैं कि आपका अगला जो भाग है प्रश्नोत्तरी का वो किससे होना चाहिए। क्या लगता है आपको कि ये वाला टॉपिक जो है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उससे आपको प्रश्न जो है वो पूछे जाने चाहिए। LT TET का एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर पीजीटी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, ये भी आप कमेंट सेक्शन में जा कर के ज़रूर मेंशन करते हैं कि आपकी कौन सी परीक्षा है और उस परीक्षा के लिए आप कितने तैयार हैं। एंड जैसे अभी हमारी प्रश्नोत्तरी अभी बिल्कुल थोड़ा सा हमने शुरुआत से इसको कोशिश की थी करने की कि पहले प्रश्न आपको थोड़े से जो भाषा से रिलेटेड रखते थे हम, और अभी व्याकरण के आपको दिख ही रही हैं, रखे हैं इसमें थोड़े थोड़े, लेकिन इसमें बढ़ोतरी करने की ज़रूरत है। लेकिन मेरे पास इतना अभी टाइम नहीं है कि मैं आपको ज़्यादा प्रश्नोत्तरी ला पाऊँ, तो इसलिए मैंने कोशिश किया कि जितने मुझसे बन सकते हैं वो मैं कोशिश करता हूँ और जितनी इसकी एक्सप्लेनेशन है वो भी करता हूँ। तो I hope कि आप ज़रूर कमेंट में जाकर के अपनी राय देंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लिया कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कर लिया कीजिए, क्योंकि आपके लाइक, शेयर और कमेंट के ज़रिए ही हमें मोटिवेशन मिलती रहती है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। बहुत जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।